याद है जब IPL के ओपनिंग मैच में ही ब्रेंडन मककलम ने चकको का जल्वा दिखा कर 158 पन स्कोर किये थे? या जब क्रिस गेल ने T20 क्रिकेट का हाइस्ट स्कोर IPL में बनाया? इस वीडियो में हम कुछ ऐसे खास मोमिंट्स की बात करेंगे जिन्हें भूल पाना पॉसिबल ही नहीं है नमबर पांच CSK 2018 का कमबैक IPL के शुरुआत से ही चन्नाय सूपर किंग्स एक डॉमिनन टीम रही है लेड बाइ दे सेंसेशनल महेंदर सिंग धोनी चन्नाय सूपर किंग्स के बिना IPL अधूरा सा लगता था और जब वो वापिस लॉटे तब ये क्लियर था कि प्लेयर्ज औफ फैन्स दोनों काफी एमोशनल थे 2018 में इसी डिटर्मिनेशन के कारण चन्नाय ने पूरे टूनमेंट में शानदार क्रिकेट खेला Sunrisers Hyderabad को हरा कर उन्होंने तीसरी बार IPL अपने नाम कर लिया and they ended up rising up from their ashes नमबर फॉर ब्रेंडन मककलम्स हेरोइक्स IPL के इतिहास का सबसे पहला मैंच Kolkata Night Riders और Royal Challengers Bangalore के बीच Bangalore में खेला गया था IPL के शुरुआत में ही everyone felt that there was something special to it और ये मैच उन बातों पर खरा उत्रा पिच पे उतरते ही मैं कलम्स ने डिलिवरी इसको ग्राउंड के हर कोने पे भेज़ा उन्होंने उस मैच में 13 छक्के और 10 चौक्के लगाए 73 बॉलों में 158 रन पर नॉट आउट रहेकर बाज में कलम्स ने KKR को 222 रन बनाने में मदद की नमबर 3 विराट कोली का फ्रीक सीजन विराट कोली ने 2016 की शुरुआत सबरदस्त फॉर्म में की उस साल विराट absolutely unstoppable थे और उन्होंने 4 centuries भी बनाई जी हां 16 T20 मैचेस में 4 centuries और उस सीजन कोली का अवरज असी के ऊपर था और उन्होंका स्ट्राइक एक सो पचास के ऊपर The 973 runs that विराट कोली made that year is by far the most scored by a single player in a single IPL season 2. The Very First IPL Final उस साल चैने Super Kings सबकी फेवरिट थी Rajasthan Royals on comparison looked like a weaker side on paper लेकिन जब वो फाइनल में आमने सामने आए तो result कुछ और ही था रहना पार्तिव पटेल और धोनी के नॉक्स की मदद से चैने सूपर किंग्स ने Rajasthan Royals को 164 run का target दिया राजिस्थान के लिए 49 बॉलों में 56 run बनाकर यूसफ पठान उस मैच के स्टार बन गए मैच का रुक आखरी बॉल पर डिसाइड हुआ जब शेन वाणने बाउंडरी लगा कर अपनी अंडर डॉग साइड को पहली IPL ट्रोफी जित्वाई नमबर वान क्रिस गेल के 175 run अगेंस पूने वारियर्स इंडिया उन्होंने केवल 30 बॉलों में 100 runs बनाकर T20 cricket की fastest century का record अपने नाम किया इस milestone के बाद भी गेल नहीं रुके और उन्होंने 66 गेंदों में 175 run बनाए With the help of 13 fours and 17 sixes, 154 of Gail's 175 runs arrived in boundaries